नमस्कार, Janmat Ki Pukar में आप सभी का स्वागत है। Delhi के रोहिणी के बेगमपुर इलाके में पिछले दिनों हुई दूध व्यापारी की हत्या का मामला पुलिस ने सुलझा लिया। अवैध संबंध में बाधा बनने पर पत्नी ने ही करवाई अपने पति की हत्या। स्पेशल स्टाफ और बेगमपुर थाना पुलिस की टीम ने 24 घंटे के भीतर इस सनसनीखेज और ब्लाइंड मर्डर की वारदात को सुलझाने का कार्य किया है। पुलिस ने मृतक की पत्नी सीमा और प्रेमी गौरव समेत कुल 7 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इस दौरान वारदात में इस्तेमाल 2 बाइक, 2 तमंचे और 6 मोबाइल फोन भी बरामद किए गए हैं। पुलिस के मुताबिक मृतक प्रदीप की पत्नी सीमा का अपने घर में रहने वाले किराएदार से 8 साल से अवैध संबंध था। अवैध संबंधों के बारे में जब पति को पता चला तो उसने विरोध किया। इससे भड़की पत्नी ने प्रेमी के साथ मिलकर 5 सुपारी किलर की मदद से पति की हत्या करवा दी। इसके लिए सभी को 4-4 लाख रुपए भी दिए गए थे। पुलिस के मुताबिक 22 फरवरी की सुबह जब एक दूध कारोबारी की अज्ञात बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी, खून से सनी मृतक की लाश सड़क पर पड़ी हुई मिली थी। तब पुलिस ने लाश को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया था, जिसके बाद पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज करते हुए केस की जांच आगे बढ़ाई थी। पुलिस जांच में पता चला कि मृतक प्रदीप की पत्नी सीमा का गौरव तेवतिया नाम के एक व्यक्ति के प्रेम में प्रसंग चल रहा है। गौरव सीमा का किराएदार है, जो हत्या के बाद से फरार था। पुलिस ने कॉल डिटेल्स खंगालने के बाद सीमा और प्रदीप के रिश्तेदारों से भी लंबी पूछताछ की, जिससे पुलिस को काफ़ी अहम जानकारी मिली। इधर पुलिस जांच में गौरव की लोकेशन नोएडा में मिली तो उसे वहीं से दबोच लिया गया। पुलिस ने गौरव को हिरासत में लेकर पूछताछ की, जिसके बाद सीमा को हिरासत में लिया गया। जांच के दौरान गौरव और सीमा को आमने-सामने बैठाकर पूछताछ की गई, जिसमें दोनों ने खुलासा किया कि पति उनके बीच आ रहा था, इसलिए प्रदीप को रास्ते से हटाने का प्लान बनाया गया और प्लान के तहत गौरव ने 5 शूटर रिंकू, सौरभ, प्रशांत, परविंदर, विशन को हत्या के प्लान में शामिल किया। आरोपियों ने प्रदीप को उस वक्त गोली मारी जब वो बाइक से जा रहा था।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।